सिरफिरे आशिकों की कई कहानियां आपने टीवी पर देखी होंगी, जिसमें लड़की के प्यार में पड़ा एक सिरफिरा आशिक कैसे मरने मारने को तैयार हो जाता है। ऐसी ही एक घटना यूपी के सोनभद्र से सामने आई है, जहां फिल्म की शूटिंग के लिए लगभग 70-80 लोगों का ग्रुप आया है, जो सोनभद्र के रॉबर्ट्सगंज में रह रहा है। पर उन्हें इस बात की उम्मीद नहीं थी कि शूटिंग में कुछ असल के कारनामे भी सामने आएंगे, जो किसी फिल्म से कम नहीं होंगे। हुआ यूं कि शूटिंग ग्रुप की एक कलाकार ऋतु के कमरे में अचानक एक सिरफिरा आशिक पंकज यादव घुस गया, जो ऋतु के मुताबिक पिछले 2 सालों से उसका पीछा कर रहा था और जहां भी वो जाती थी वहीं आ धमकता था। ऐसा ही उसने रॉबर्ट्सगंज में भी किया, जहां ऋतु के कमरे में आकर ऋतु पर पिस्टल तान दी और जबरदस्ती करने की कोशिश भी की। बहुत देर तक ऋतु के समझाने पर भी वह नहीं माना और ऋतु पर गोली भी चलाई, जिसमें ऋतु बाल बाल बच गई।
हुए हैं।
कमरे का।
और ये मैटर जो था, जो आया था बंदा जिसका नाम पंकज यादव पंडुआ है, वो पिछले 2 साल से मेरा पीछा कर रहा है।
वहाँ तो मैं उससे बात करने का प्रयास कर रहा था कि मुझे कुछ समझा सकूँ, लेकिन तो उसने सर कान के बीच रखा था।
उसके खिलाफ मैंने हर जगह, हर थाने पे एफआईआर कर रखा है।
हाँ, तो वो उसका कान के पास कहा कि ठीक है आप बताइए, आइए बात कर लेंगे।
उसे बात करने की बहुत बहुत कोशिश की, कि समझाने की कोशिश की, उसके फैमिली वालों से कांटेक्ट करने की कोशिश की।
फिर वो पिस्टल अपने हाथ में लिए हुए कान की तरफ करके,
पूरी इंडस्ट्री को पता है ये बात, भोजपुरी इंडस्ट्री को। और एफआईआर मैंने कर रखा है और उसका तब भी ब्लॉक करने पे मैसेज, कॉल, व्हाट्सएप नए नए नंबर से आना, धमकी भरे, गाली गलौज अभी चालू होने लगा है।
नहीं, अंदर चले गए सर उसके कमरे के मतलब हम लोग शूटिंग मीटर बाहर हम लोग बाहर हम लोग थे, सर अंदर चले गए और पिस्टल लेकर अपने की तरफ और मुंडी की तरफ ऊपर बात कर रहा था।
बीच में उसने फेक सुसाइड भी डाला था अपना फेसबुक आईडी पे।
फिर अचानक उसको उसने सर ने कहा कि चादर से रख दिया बिस्तरे पे और हम लोग अंदर मैं जान नहीं पाया उसने बिस्तर को रवाना किया था।
उसके बाद मुझे मारने की कोशिश की, मुझसे मिलने की बार बार कोशिश की, लेकिन पता नहीं कैसे आज मैं अपने रूम में थी, सो रही थी, नाइट शूट था कल, अभी कॉल टाइम था नहीं हमारे पास, तो मेरे रूम में नॉक किया, मुझे लगा मेरा स्टाफ है, क्योंकि मेरे स्टाफ में हेयर मेकअप और बॉय होते हैं, वो आज मुझे लगा वही है।
तो अचानक पिस्टल साथ में फेंकना चाहा, चादर उठा के पीछे तरफ चले तो वहाँ चल तो फिर फेंके और हाँ, पिस्टल वहीं गिर गई।
मैंने देखने की भी कोशिश की तो मुझे उसका फेस दिखा नहीं। <clears throat> मैंने खोला तो मैंने देखा इसका फेस, तो मैंने उसको बाहर जाने की बात बोली अच्छे से कि बाहर जाओ, क्योंकि मैं गुस्से में थी, उसको देख के ही मैं सरप्राइज थी।
उसके बाद पिस्टल गिर गई तो हम उठाया तो उसके बाद सर की तरफ फायर कर दिया। कान के पास मुंडी कर दी, उसके बाद फिर पकड़ लिए, कहा तो मुंडी गिर गई नीचे।
वो बाहर नहीं जाना चाहा। उसने यहाँ मुझे पकड़ के मेरे दरवाजे के पास मुझे मारना चाहा, और तो उसका वो गोली शायद मिस हो गया होगा।
हाँ हाँ, कै साल हो गए, कै साल हो गए।
यहाँ पे मुझे मारना चाहा, यहाँ पे पिस्टल उसके हाथ में था। फिर मैंने बोला कि कुछ भी कर सकता है।
हाँ,
मैंने उसे रिक्वेस्ट की काफ़ी कि ठीक है बैठते हैं, क्या चाहते हो, क्या बात है।
बंद हो गया।
मैंने बोला कि बात करनी है।
नहीं अभी नहीं।
मैंने कहा ठीक है बात करते हैं आराम से। मैंने उसको बात करने वो किया, मैंने कहा बात करते हैं आराम से।
नहीं तो वहाँ पर हम थे ही, वही जहाँ पे आप लोग हमारा ये
और मैं उसको ने बैठ गई अपने, और वो कि नहीं ठीक है आज मेरे हाथ में सब कुछ है, तुम मुझसे मिली नहीं आज तक, क्या गलती की थी मैंने, कुछ नहीं था।
हाँ हाँ
और फालतू बकवास करने लगा। फिर मुझसे ज़बरदस्ती करने की कोशिश की,
ठीक है, कोई बात नहीं।
मैं कि अभी जबरदस्ती करने की कोशिश की, टाइप ऑफ रेप करना चाहा। फिर पुलिस टाइमली पहुंच गई वहाँ पे और फिर उसने बाहर के लोग दरवाज़ा तोड़ना चाहा।
क्या पब्लिक बुला रहे हैं? तो कह दीजिए कि मीडिया वाले लोगों के साथ हैं यहाँ पे, बता दीजिए।
मेरी पूरी यूनिट को उसने हवाई फायर करके मारना चाहा।
आप बता दो ना ये बात, बता दो कि वहीं पे बैठ हैं साथ में आ रहे हैं।
पुलिस फिर पुलिस आई वहाँ पे, मेरे हाथ मोबाइल छीन लिया उसने।
रुका यार।
फिर जहाँ तक हो सका मैंने लोगों को कांटेक्ट जब किया, सब कुछ लोगों को पता हो गया कि हवाई फायर हुई, किसने बाहर से फ़ोन किया। मेरे घर वालों को कांटेक्ट करने की कोशिश की। एनी how मैंने अपने नंबर पर परिवार वालों की शेयर किया, अपने स्टाफ को, उन्होंने बात की सबसे। और मेरी फैमिली आ रही है अभी, मेरे फियांसे आ रहे हैं और मेरी फैमिली आ रही है, मम्मी पापा आ रहे हैं और मुझे मारने की।
वहीं कमरे से गोली की आवाज सुनकर मौजूद लोगों ने पुलिस को सूचना दी। वक्त रहते पुलिस के रॉबर्ट्सगंज पहुंचने के बाद भी सिरफिरा आशिक नहीं माना और ऋतु पर पिस्टल तानकर उससे शादी करने की बात मनवाने पर जोर देता रहा। वहां मौजूद पुलिस अधीक्षक सलमान ताज की लाख कोशिशों के बाद किसी तरह सिरफिरे के हाथ से पिस्टल छीनी गई और ऋतु के साथ साथ घटना पर मौजूद लोगों की जान में जान आई।
होटल रॉबर्टगंज के अंतर्गत एक फिल्म शूटिंग के लिए क्रू मेंबर्स लगभग 70-80 लोग वहाँ रह रहे थे और इसी में एक लेडी आर्टिस्ट जो है, उनका नाम श्रीमती रितु, डॉटर ऑफ श्री राम सिंह, इनके रूम में एक ज़बरदस्ती एक लड़का जिसका नाम पंकज यादव है, 2-3 साल से इनके पीछे लगा हुआ था और ये चाहता था कि ये भी इसको रिस्पॉन्स करें और इनके साथ शादी करने की नीयत से पीछे लगा रहता था 3 साल से, मगर ये लगातार उसको मना कर रही थी और हर जगह जहाँ भी ये जाती थी पूरे इंडिया में ये पीछा करते हुए इनके जाता था, बम्बई और भी अन्य शहरों में। इसी क्रम में आज लगभग 11 साढ़े 11 बजे इनके कहने के अनुसार इनके रूम में ये जैसे ही नॉक किया, इन्होंने दरवाज़ा खोला तो ज़बरदस्ती अंदर घुस आया। इसके हाथ में एक लोडेड पिस्टल थी और एक एक्स्ट्रा मैगजीन भी थी जिसमें पूरी गोलियां उसमें भरी हुई थी और इसने इनको डराना धमकाना शुरू किया और वहाँ पर इनके अनुसार इनको मारने की नीयत से फायर किया। पुलिस को जैसे ही सूचना मिली, इंस्पेक्टर रॉबर्टगंज अपने फोर्स के साथ मौके पर पहुंचे और मुझे बताया गया, तुरंत मैं भी मौके पर पहुंचा और उनको लगातार उस पंकज यादव से हम लोग बातचीत कर रहे थे, उसको कन्विंस करने की कोशिश कर रहे थे, मगर वो पिस्टल की बैरल हमारे तरफ पॉइंट करके ही हमसे लगभग 7-8 मीटर की दूरी से बात कर रहा था, करीब आने नहीं दे रहा था। फॉर्चुनेटली लड़की सेफ है और उसको कोई चोट नहीं पहुंची है। कमरे में कम से कम 3 हवाई फायरिंग के निशान हैं, 2 लड़की पर उसने किए थे, एक मुझ पर किया था और एक फायरिंग जैसा बताया जा रहा है जो पब्लिक बाहर से उनको छुड़ाने के लिए, समझाने के लिए आ रही थी, उन पर क्रू मेंबर्स आ रहे थे, उनके उस दिशा में भी फायरिंग किया है, तो एक लड़की के चोट लगने का अभी तक इंफॉर्मेशन मिला है। उसको वेरीफाई कर रहे हैं या गोली से लगी है उससे चोट या वहाँ भागदौड़ में गिरने की वजह से लगी है, इसको अभी वेरीफाई किया जा रहा है।
सोनभद्र से मनोज सिंह राणा की रिपोर्ट।